बिग बॉस की घर में आप देखने वाली है कि किस तरह से अप जल्द ही शेहनाज और सिधात का रिश्टा बदलता हुआ नजर आएगा जैसा कि दिखाया जा रहा है कि किस तरह से अप शेहनाज का प्यार इतना ज्यादा सर पर चड़ गया है कि उसको कुछ समझ नहीं आ रहा है कि कैसा ही है और क्या गलत है वो सिधार्ट के प्यार में इतने ज़्यादा बावली हो गई है कि मानों उसको सर्फ और सिफ चारू तरफ सिधार्ट नजरा रहा है यहां तकि सिधार्ट के लिए शहनास ने ये भी कह दिया है कि उसको पूरे घर से कोई लेना देना नहीं है उसकी ट्रॉफी भी अब सिधार्ट शुकला ही है जहां सिधार्ट शुकला शहनास की ट्रॉफी बन गए है और जिसको जीतने के लिए अब सिधार्ट एड़ी चूटी का जोड़ लगा देगी फिर चाहे वो घर के अंदर हो या फिर घर के बाहर तो अब आपको बता दें ऐसे में सिधार्ट का क्या रियक्शन है शहनास को लेकर ये जानना भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जितना प्यार शहनास सिधार्ट से करती है क्या उतना ही प्यार सिधार्ट भी शहनास से करते हैं ये सवाल अभी भी बना हु तो आपको बताएं कि किस तरह से शहनास एक बार फिर से रूटने वाली है सद्धार से और बात्रूम में जाकर लॉक हो जाएगी तो बात्रूम में जाने वाले हैं सद्धार शुकला और शहनास को मनाने की कोशिश करेंगे अब ऐसे में देखना पेहस ज़्यादा अपनी कमेंट्स के थ्रू हमें जरूर बताएगा पर तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और साथ ही साथ सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल 24x7 ओनलाइन योस निजम की रिपोर्ट अबस्क्राइब की बाल बाल इकन अबताइब की अबस्क्राइब की रूर्ट